हेलो व्यूअर्स, आज मैंने दो डिश बनाई है। तो एक बनाई है मेथी के पराठे, उसे मैंने रायते के साथ में, दही का रायते के साथ में सर्व किया है। और एक बनाई है सेम की फली। तो वो मैंने कैसी बनाई है तो मेरी रेसिपी, मेरे वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, पूरे देखना। और अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मेथी का पराठा और ये है सेम की फली। बहुत ही दानेदार थी, बहुत ही बढ़िया बनी है। इसे मैंने कैसे बनाया है तो मेरी रेसिपी एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर देखिए मैंने सेम की फली ले ली है। इसे तोड़कर धोकर यहाँ पर रख दिया है। गैस पर रख दिए कढ़ाई, इसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल यहाँ पर गर्म हो चुका है। इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई दाना और इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन पिसा हुआ। मैंने महीने पिसा है, दरदरा सा पिसा है। और यहाँ पर मसाला हो चुका है तो इसमें डाल देंगे फली।
इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर देखिए एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है मैंने। और इसमें डाल, इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। और इसमें डाल देंगे एक चम्मच मिर्ची पाउडर। आप हरी मिर्ची का पेस्ट भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे। यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें मैंने डाल दी है और इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया कलर है। इसे पाँच मिनट पकने देंगे ढककर। तो यहाँ पर देखिए इसे ढक दिया है मैंने। इसे पाँच मिनट पकने देंगे। अब इसमें डाल देंगे दो टमाटर का पेस्ट। यहाँ पर पेस्ट डाल दिया है मैंने। तो यहाँ पर कर देंगे अच्छे से मिक्स। यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे आधा से पौन गिलास पानी, क्योंकि मैंने फली को उबाला नहीं था तो मैं पानी डाल दूँगी इसे पकने के लिए। यहाँ पर देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसे ढककर पकाएँगे। फली को गलते तक पकाएँगे हम। तो यहाँ पर देखिए फली गल चुकी है, पक चुकी है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच शक्कर। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर ये शक्कर डालने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, नहीं तो फली उबाले जैसी लगती है। तो यहाँ पर शक्कर ये डालना आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हरा धनिया डाल दिया है मैंने, इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। यहाँ पर देखिए मेरी रेसिपी रेडी हो चुकी है।
और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में खा सकते हैं। आप अगर खिचड़ी बना रहे तो ये वाली वाल की फली ज़रूर बनाना। तो चलिए दूसरी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मेथी की भाजी ले ली है, उसके पत्ते ले लिए हैं। तो यहाँ पर पत्तों को धोकर रख दिया है और यहाँ पर डेढ़ कप मैंने गेहूँ का आटा लिया है। इसमें डाल देंगे एक कटोरी चावल का आटा। इसमें डाल देंगे पत्ते और इसमें डाल देंगे मिर्ची, धनिया और जीरा का मैंने पेस्ट बनाया है, वो डाल देंगे। इसमें डाल देंगे नमक, हल्दी और अजवाइन एक चम्मच वो डाल देंगे और इसका आटा लगा लेंगे। जैसा गेहूँ का रोटी का लगाते हैं ना, वैसा आटा लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए इसका आटा लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए आटा लग चुका है। अब हम चकला बेलन ले लेंगे और यहाँ पर हम सूखा आटा डाल देंगे और एक बॉल्स लेकर इसका हम पराठा बनाएँगे। आप गोल भी बना सकते हैं और पराठा भी बना सकते हैं, दोनों में भी। और टेढ़ा मेढ़ा भी पराठा बना तो बहुत अच्छा लगता है। ये तो पराठा कैसे भी हालत में अच्छा लगता है। इसे आप दही के रायते के साथ में, सॉस के साथ में खा सकते हैं। इसे आप गोल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा पराठा एक रेडी होने चला है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पराठा चौकनी बनाऊँगी मैं, कुछ गोल भी बनाऊँगी। तो यहाँ पर इस तरह से बनाना है। यहाँ पर सूखा आटा लगाना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो पराठा अच्छे से नहीं बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पराठा बना लिया है। यहाँ पर मेरा एक पराठा रेडी हो चुका है। अब चलेंगे दूसरा बनाने इसी सेम प्रोसेस से। यहाँ पर देखिए दूसरा बना लेंगे। चौकोनी पराठा आप त्रिकोणी भी बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी हरी हरी मेथी आ रही है, बहुत ही फ्रेश मेथी आ रही है और कौली है, जठर नहीं है मेथी, तो पत्ते पत्ते लीजिए, बहुत ही बढ़िया पराठा बनेगा। तो यहाँ पर देखिए दूसरा भी पराठा रेडी हो चुका है। चलेंगे सेकने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने गैस पर एक तवा रख दिया है, इस पर लगा देंगे ऑयल। ऑयल यहाँ पर लगा दिया है, इसमें डाल देंगे पराठा। पराठा एक साइड से अच्छे से सेक लेंगे और फिर पलटा देंगे। यहाँ पर देखिए मैंने पराठा पलटा दिया है और अब दूसरे तरफ से ऑयल लगा देंगे और दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ पर देखिए हमारा पराठा रेडी हो चुका है, दोनों साइड से सीख चुका है। तो हम इसे निकाल लेंगे और दूसरा भी सेक लेंगे। यहाँ पर देखिए ऑयल लगा दिया है मैंने और इसे निकाल लेंगे। यहाँ पराठा रेडी हो चुका है, इसे निकाल देंगे। यहाँ पर मैंने गोल भी पराठा डाला है।
जिस आकार में बनाओ, उस आकार में भी अच्छा लगता है पराठा। तो यहाँ पर मैंने निकाल दिया पराठा, अब डाल देंगे गोल वाला पराठा। तो यहाँ पर डाल दिया है, इसे भी उसी प्रोसेस से सेक लेंगे। यहाँ पर मैंने पूरे पराठे बनाए हैं, फिर एक एक करके सेके हैं। तो यहाँ पर देखिए पराठा हमारा रेडी हो चुका है। इसे दही के रायते के साथ में सर्व किया है। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, इसे आप रायते के साथ में, सॉस के साथ में खा सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा।